कि वेदों के अनुसार भगवान कौन है। जो पुराणों के अनुसार भगवान है वही वेदों के अनुसार है। हमारे ग्रंथ, हमारा धर्म एक ही है। जो वेद कहते हैं वही पुराण कहते हैं, बस अंतर है। वेदों में जो बात सूत्रात्मक ढंग से परसी गई है उसी की व्याख्या, उसी की टीका अठारह पुराणों में हुई है। या ये कह लीजिए कि वेदों की व्याख्या ही पुराण है, क्योंकि वेदों का जो आशय है वो हर व्यक्ति कलयुग का समझ नहीं पाता, तो उसी का विस्तार वेद व्यास जी ने किया। नाम ही है वेद व्यास। वेदों का व्यास का मतलब विस्तार। जब हम किसी सूत्र को समझ नहीं पाते तो उसका विस्तार करके समझाया जाता है, जो दिमाग में बात बैठ जाए। तो हमारे वेदों ने जो भी कुछ कहा सूत्रात्मक ढंग से, उसी का विस्तार मतलब व्यास किया, इसलिए नाम पड़ गया वेद व्यास, वेदों का विस्तार। तो वेद व्यास जी ने क्या किया? अठारह पुराणों की रचना की, वेदों का व्यास। तो ये ये वेद ही तो है। जो अठारह पुराण है ये वेदों की टीका है, वेदों की व्याख्या है। तो जो वेद में है वही पुराणों में है। बस उन सूत्रों को समझना ढूंढना ये हर व्यक्ति की बस की बात नहीं है। जैसे कहा, अब आप कह सकते हैं वेदों में तो साकार की उपासना नहीं है, तो आप भ्रम में हैं, बहुत बड़े भ्रम में। वेदों का ही शिरोभाग है उपनिषद, तो राधिका उपनिषद और कृष्णोपनिषद, ये उपनिषद वेद के तो भाग है, तो लिखा तो है राधा रानी के बारे में, कृष्ण के बारे में। और साथ में कहा के लिखा कि भगवान की कोई प्रतिमा नहीं, वेद में लिखा। अरे अर्थ तो समझो भाई, ये संस्कृत है। प्रतिमा का अर्थ क्या होता है, प्रतीक अर्थ क्या होता है, आप बताएंगे जरा। प्रतीक अर्थ क्या है? कॉपी। जैसे हम इसकी कॉपी करा लेते हैं एक और, तो क्या कहेंगे इसको? कॉपी, प्रति। प्रति तो कहेंगे। जैसे हमने किताब छपाई दस हजार किताब, तो कहेंगे दस हजार प्रतियां, वो लिखा होगा उस पर दस हजार प्रतियां। तो प्रति का मतलब क्या? एक जैसी है वैसी ही दस हजार हैं, जैसी एक है वैसी कॉपी और है, उसी की कॉपी है, एक की कॉपी है, तो सारी प्रतियां हैं, सारी की सारी प्रतियां कहलेंगे। तो प्रति प्रति का मतलब कॉपी, तो भगवान की प्रतिमा नहीं है, मतलब भगवान की कॉपी नहीं, भगवान जैसा दूसरा नहीं, ये है उसका अर्थ। भगवान की प्रतिमा नहीं है, उसका अर्थ हो गया भगवान की कॉपी नहीं है, माने भगवान जैसा दूसरा नहीं है, क्योंकि दो भगवान है ही नहीं, भगवान का कोई कंप्यूटर हो ही नहीं सकता, भगवान की प्रति हो ही नहीं सकती, भगवान का कॉपी हो ही नहीं सकती, इसलिए कहा कि भगवान की प्रतिमा नहीं है। हाँ, वेदों की बात है, वेदों में कहा है। तो वेदों में कहाँ कहा इस बात को? मूर्ति पूजा खंडन बता दो, एक भी श्लोक बता दो मंत्र पढ़ के जिसमें वेदों वेदों में मूर्ति पूजा का खंडन हो, रामकृष्ण का खंडन हो, एक जगह बता दो। राम जी के बारे में लिखा हो कि कोई भगवान नहीं, कृष्ण के बारे में लिखा कोई भगवान नहीं। पूरा हिंदू धर्म राम कृष्ण को मानता है, अनादिकाल से मूर्ति पूजा होती आ रही है। तो यदि मूर्ति पूजा गलत थी तो वेदों में खंडन हो सकता था ना, वेदों में लिख सकते थे कि मूर्ति पूजा नहीं करनी चाहिए, ढोंग है ये फलां, ये लिखना चाहिए ना वेदों में। यदि नहीं लिखा इसका मतलब नहीं है। हाँ, इतना कहा कि भगवान की प्रतिमा नहीं, तो प्रतिमा का अर्थ होता है टू कॉपी, कॉपी, तो भगवान की होनी। अब देखिए मनुष्य रूपा ने कहा, अब उसी की व्याख्या देखिए, उसी वेद की व्याख्या अब पुराणों में देखिए। मनुष्य रूपा भगवान से कहते हैं कि चाहिए तुम ही समान सुत, माने आपकी कॉपी चाहिए, बेटा कौन सा चाहिए? तुम ही समान। समान का मतलब कॉपी होता है। चाहिए तुम ही समान सुत, आपके समान हमको चाहिए, मतलब आपकी कॉपी चाहिए बेटा, ऐसा बेटा जो आपकी कॉपी हो, मतलब आपके समान हो। कॉपी का मतलब समान होता है। चाहिए तुम ही समान सुत प्रभु सन का। तो भगवान ने कहा आपन सरिस, मतलब अपनी कॉपी, अपने जैसा, आपन सरिस खोजों कहाँ जाई। भगवान कहते हैं मेरे समान तो कोई है ही नहीं, कहां मैं ढूंढूंगा अपने समान? तो मेरे समान कोई दूसरा नहीं जिसको मैं आपका बेटा बनाऊं, तो मैं ही तुम्हारा बेटा बन के आ रहा हूं। वही मनुष्य पर दशरथ कौशल्या बनते हैं, वहां भगवान बेटा बन के आए। तो कहां भगवान की कॉपी? तो वेद ने जो कहा है कि भगवान की कॉपी नहीं होती, भगवान की प्रतिमा नहीं है, तो वही बात यहां व्याख्या करके कैसे प्रतिमा नहीं, तो इस पुरानी कथा से वेद व्यास जी ने बताया कि कैसे भगवान की कॉपी नहीं है, क्या नहीं है। तो उदाहरण कौन सा आ गया पुराणों में? वही वेद की व्याख्या पुराणों में है, इसलिए इनका नाम पड़ गया वेद व्यास। तो उनका व्यास जो उन्होंने किया वेदों का, तो उनकी रचना क्या है? पुराण है, अठारह पुराण। तो वेद में एक सूत्र है कि उनकी प्रतिमा नहीं है, तो यहां पर उसकी व्याख्या कर दी, बिल्कुल नहीं है, ये है। हम्म तो इसी प्रकार हम लोग विग्रह को क्या कहते हैं? प्रतिमा, है ना। विग्रह को क्या कहते हैं? प्रतिमा। अब प्रतिमा का अर्थ देखिए, हम विग्रह को, मूर्ति को प्रतिमा क्यों कहते हैं? प्रतीक अर्थ होता कॉपी, और मां का अर्थ होता संस्कृत में नहीं।
अच्छा।
हाँ, संस्कृत में न तो प्रति, प्रति का तो मतलब हो गया कॉपी, टू कॉपी उनके समान। और प्रति और माँ, माँ का अर्थ होता नहीं, तो प्रतिमा अर्थात कॉपी नहीं है, ये वही है। हाँ, अब इनको मूर्ति मत मानो, मूर्ति में प्रतिमा में बहुत अंतर है। कहते हैं इनको मूर्ति ना मानो, भगवान की कोई प्रतिमा नहीं होती, अर्थात भगवान की कॉपी नहीं होती, ये कॉपी नहीं है, ये स्वयं वही है। मूर्ति को उनकी कॉपी मत मानो, क्योंकि भगवान की कॉपी नहीं होती। कौन है ये? वही है। इसलिए हम लोग मूर्ति ना कहकर क्या कहते हैं? विग्रह, श्री विग्रह। ये मूर्ति नहीं है, ये कॉपी नहीं है, ये स्वयं वही है। इसलिए हम फिर मूर्ति को जब स्थापना हो जाती है, पहले वो मूर्ति होती है, पहले वो बाजार में मूर्ति, जब स्थापित होगी तो हो गई प्रतिमा। अर्थात अब ये उनकी कॉपी नहीं है, बल्कि वो स्वयं है। अब, अब उनको मूर्ति मत मानो। मूर्ति तो उनका आकार दिया तो प्रति होगी उनके, लेकिन नहीं, प्रतिमा अर्थात मूर्ति नहीं, माने वो कॉपी नहीं, वो स्वयं वही है। ये है प्रतिमा का अर्थ। तो वेदों के अनुसार भगवान कौन है, तो मैंने बताया जो पुराणों में लिखा वही वेदों में सूत्र आता। मैंने तो एक सूत्र की व्याख्या की है, इसी प्रकार वेदों की हर सूत्र की व्याख्या पुराणों में है। तो चाहे कह दो वेदों के अनुसार भगवान कौन है, चाहे कह दो पुराणों के अनुसार, दोनों का एक ही अर्थ है। लेकिन फिर भी यदि कोई पुराणों में वेदों में हम्म, कोई अंतर मानता है तो अंतर मानता रहे, उसकी अपनी नासमझी है। बाकी सच बात तो यही है कि शैली दोनों की अलग-अलग है। क्योंकि यदि वेद की शैली वेद व्यास अपनाते तो फिर वेद तो था ही, अलग से लिखने की क्या जरूरत है। जानते हैं कि वेदों ने जिस शैली में गुणगान किया है वो लोग समझ नहीं पाएंगे, आने वाले समय में कलयुग है, और तो मैं इनकी व्याख्या करके समझा दूं, ये सिंपल सी बात है। तो ये हमारा जो जितने भी संप्रदाय हमारे सनातन धर्म के सब वैदिक ही हैं, जैसे निम्बार्क संप्रदाय सब वैदिक धर्म। अब इसको वैदिक धर्म भी कहा गया है, वैदिक सनातन धर्म, कितने नाम है इसके। तो वेदों के अनुसार भगवान कौन है तो बताया, एको ब्रह्म द्वितीय नास्ति, परमात्मा एक है, वही निराकार है, वही साकार है। अनेक रूप रूपाय विष्णवे प्रभु विष्णवे, अनेक रूप रूपाय विष्णवे प्रभु विष्णवे, उस भगवान के अनेक रूप हैं। एको क्षिप्रा बहुधा वदंती, ये वेद का वाक्य है। हाँ, उसका अर्थ है कि वो एक है और उसी को नाना प्रकार से कहा गया है। ये।